शुक्ष शुम्रद विज्यान चनल में हमारे सभी सुधी धर्सकड़ों का मैं सुषिल कुमार सर्मा हरदिक शागत करता हूँ कहते हैं दुख में सुमेरन सब करें और सुख में करें न कोई जो सुख में सुमेरन करें दुख काहे कोई श्रमाज की विड़मना है या क्या जा सिफता है यह तो सुभाव है मुनुष्य का सुभाव है जब तक उसके इसे में सुख आता है अब तक वो कोशिस नहीं करना चाहता न साधना की और नही कोई और कार की तो यह कभी को क्यों कहना पड़ा कि दुख में सुमिरन सब कर जब व्यक्ति आर्थ होता है जब व्यक्ति दुख में होता है वो दुख किसी भी कारण से हो जब किसी भी कारण से कोई दुख होगा तो आदमी फिर जो भी उससे को, वो करने को तयार होता है पर ऐसी वस्था में कुछ केस उधर जाते हैं तो कुछ केस नहीं सुधर ते जैसे किसी विक्ति से कहा जाए कि स्वार्थ की नीमों का पालन करो इतने टाइम उठो, इतने टाइम सोने को जाओ स्वार्थ की नीमों का पालन करो ये मत खाओ, ऐसा ऐसा जरूर खाना परेच करना नहीं सुनेगा जब कोई घातक रोग हो जाएगा तब फिर हास्पिटल में भरती भी होगा रुपया भी खर्च करेगा आप रेशन की बात हो भी तो आप रेशन भी करवा लेगा बच गया तो बच गया वर ना किसी प्रकार से ये कोई नहीं जानता की जीवन में कब किस छण कौनसी परेशानी आजाए किस दुख का वित्ति को शामना करना पड़ जाए कोई नहीं जानता क्योंना ऐसा कुछ कर लिया जाए जिससे की वह दुख आये ही नहीं जब बीमा करवा लोगे तो आपकी गाड़ी का चालान नहीं होगा और बीमा के बिना गाड़ी चला रहे हो कभी चालान हो गया तो डबल चालान होगा आपका ज्यादा पैसा खर्च होगा कोट भी जान अपने वही कहने का ताथ पर मेरा आखिरकार ग्यक्ति अब लोग कहने लगते हैं कि आप तो पुरा तनपनती हैं और आप तो पुराने जमाने की बात करते हैं ये नया जमाना और पुराना जमाना होता क्या है लग कोई अच्छी चीज है सच है तू पुरानी भी हो तो भी उसका पालन करना चाहिए हमको ये क्या है कि नए जमाने के साथ चलो पुराने ख्यालों के हो पुराने ख्यालों के हैं तो वो ख्याल किसी को नुकसान तो नहीं पूँचा रहे हैं पैदा ही पूँचा रहे हैं और जो लोग नए ख्यालों के होते हैं अजिकांसता है उनकी सारी हरकतें उलजलूल होती है बेवकूफानी वरी होती है तो यह भूमिका कहने का बांधने कातात पर यही है कि शौर भूमिक जो शत्त्य हैं उनको स्विकार करें आज आप नए हैं कल पुराने होंगे ब्रद्ध होंगे तब जब खुद ही आप ब्रद्ध हो जाओगे तब नएपन का क्या करोगे ऐसे ही जो लोग पुराने थे वो भी कभी नए रहे होंगे और कुछ चीज़ें ऐसी होती जो बदलती नहीं सत्य युग, त्रेता, द्वापर, कल युग, देवियों और देवतार, उनकी शाधनाएं वो वैसे की वैसे है, पीवड़ियां आती हैं, गुजर जाती हैं, परहिश्वर, उसकी सत्ता, ये प्रकरती, ये देवियों देवतार, ये सब बने रहते हैं और इनकी साधना, ये की साधना करके आप अपनी जीवन के कश्टों को निवारन कर सकते हैं, ये करते हैं बात वही है कि जब तक गले तक नहीं आ जाएगी, तब तक आप बात कुमानेंगे नहीं फिर जब कोई प्राबलम आएगी, तब रोएंगे, गिड़ गड़ाएंगे, सब कुछ करेंगे तब क्या उतना लाब हो पाता है, इसलिए हर व्यक्ति को जब सुख के दिन हों, उन समयों पर भी प्रमाद नहीं करना चाहिए, उस समय भी हरी नाम का असरा ले, उस समय भी वो साधनाओं को कुछ करके रखे पहले से, तो जीवन भर क्रपा बनी रहती है और चाहिए आप जितने भी जैसे भी विचारदारा के हों, भगवान से बड़े कभी नहीं हो सकते, न कभी कोई हो पाया है इस्वर सक्थ था, सक्थ है और सक्थ रहेगा, इस्वर से बढ़कर कोई नहीं है सनातन अभी भी सत्य था, आज भी सत्य है, हमेशा रहेगा आप मेरे कहने से मत मानिये, कि सनातन धर्म उचा है, सनातन धर्म सबसे अच्छा है, मेरे कहने से मत मानियेगा आप रियलाइच करें उसकी आप तुलनात्मक अध्यन करें तो आप पाएंगे कि सनातन धर्म सबस्रेट है और देखिए सनातन धर्मियों ने कभी भी तलवार के दम से अपने धर्म का परचार नहीं किया बलकि उनका तो अपने आप ही परचार हो जाता है उनको परचार की जरूत नहीं है उनको जबर जस्ती किसी से मनवाने की जरूत नहीं है हजारों लोग भी देशों से आ करके अमेरिका जैसे देशों से आ करके रूस अगरा से आ करके ब्रंदामने में पड़े हुए है पुरुस महिला है आ करके लगजरी लाइफ को छोड़ करके यहां पर पड़े हुए हैं, जाने कितने मुस्लिम सुतेही हिंदु धर्म को बिना किसी दवाओ के बिना किसी जोड़ के माल रहे हैं, जाने कितने मुस्लिम कुरुश और महिलाएं बिना किसी दवाओ के वो अपने उस धर्म को छोड़ करके सनातन धर्म की विचार धारा के साथ आजुड़े हैं, और जो इस विचार धारा को हर्देंगम कर लेता है, वो फिर भटकता नहीं है, क्योंकि जहां से वो आते हैं, वहां की गंदगी को उन्हें देखा होता है, वहां की जो लाइफ इस्टाइल है, देखा होता हुने, जब उनका दम गुटता है, तब सनातन की वो राते हैं, और सनातन धर्म किसी को बाद नहीं करता, बादित नहीं करता, सनातन धर्म छोन करके जो चले जाते हैं उनके खिलाफ यहां फत्वा जारी नहीं किये जाते हैं खुद समझ में आ जाएगी तो वापस आ जाओ मुख्य बात यह है कि आप लोग साधनाओं में रूची लें इन साधनाओं के माध्यन से आपको जो साथच्छातकार होगा वो अपने आप में अनकॉम होगा जिव्य होगा और भली प्रकार से आपकी जीवन की निया आली बढ़ेगी सुखी रहेंगे संपनर है और ये दिख कहीं दुखाया भी तो दुख आपका कुछ विगाण नहीं पाएगा तो जाना ही होगा मैं इसी के साथ विडियों को विराम देता हूँ जे शिव संकर जे भुलेनाथ हर हर महादे झाल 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 झाल